हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आई होप आप सब मजे में होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक बहुत ही टुचको सा टॉपिक जिसका नाम है डिराक नोटेशन। तो भाई नोटेशन स्टार्ट करने से पहले हम एक बार थोड़ा सा वेक्टर के बारे में पढ़ते हैं, थोड़ा सा बेस बनाते हैं भाई डिराक नोटेशन का। तो भाई आप लोगों ने वेक्टर्स को बहुत बार पढ़ा होगा, जिसको हिंदी में सदिश भी बोला जाता है। तो किसी वेक्टर को हम इस तरह से दिखाते हैं। सपोज ये हमारे पास कोई वेक्टर ए है तो हम लिखते हैं three i cap plus two j cap plus four k cap. तो इसका क्या मतलब है कि हमारे पास वेक्टर थ्री डी में अवेलेबल है जहां पर आई जे के एक्स वाई जेड के कॉरस्पॉन्डिंग होते हैं। इसको सिर्फ एक तरीके से नहीं दिखा सकते, इसको आप इस तरीके से भी दिखा सकते हो एक रो वेक्टर के टर्म में थ्री टू फोर। बहुत सी बुक्स में आप इस तरह से वेक्टर को दिखाते हैं। तो जैसे हम वेक्टर को दो तरीके से दिखा सकते हैं, इसी तरह हम साई, हम जो कि हमारा वेव फंक्शन था साई स्टार, जो कि उसका कॉन्जुगेट था, उसको भी आप एक नए तरीके से दिखा सकते हैं, जो कि डिराक ने बताया था और डिराक ने उसका नाम दिया ket notation, bra notation and bra ket notation. तो क्या होता है ket bra and bra ket, इसके बारे में अच्छे से बात करते हैं। तो सबसे पहले आता है भाई हमारा कैट्स नोटेशन, जिसको कैट वेक्टर भी बोला जाता है। तो भाई आप लोगों ने साई पढ़ा था, साई क्या था हमारा? साई था भाई हमारा वेव फंक्शन, जो कि हमारी सारी वेव प्रॉपर्टीज को बताएगा। तो भाई डिराक ने इसके लिए नई नोटेशन दे दी जिसका नाम दे दिया कैट वेक्टर। तो जब भी हमारे पास साई होगा तो साई को आप इस तरीके से दिखा सकते हैं, इसको नाम दे दिया गया कैट वेक्टर। तो जो डिटेल्स हमारी साई दे रहा था वही डिटेल हमारा कैट वेक्टर देगा। इसको आप कैट भी बोल सकते हो, कैट वेक्टर भी बोल सकते हो। तो भाई सपोज अगर हमें कोई साई गिवन है, साई का हम कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट निकाल रहे हैं तो वो क्या हो जाएगा हमारा साई स्टार। इसी तरह अगर हमें कैट वेक्टर गिवन है, कैट क्या है, कैट भी साई को दिखाता है लेकिन नोटेशन अलग है, वो हम इस तरह से दिखाते हैं कैट वेक्टर। अगर हम कैट का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट निकालें तो वो क्या हो जाएगा हमारा ब्रा वेक्टर, और इसको हम लिखते हैं इस तरह से। इसमें क्या है, बस ये एक सिर्फ नोटेशन का फर्क है, ये साई है और ये साई स्टार है। तो साई स्टार को नाम दिया गया ब्रा और साई को नाम दिया गया कैट। तो ये हो गया हमारा साई स्टार और इसकी नोटेशन होगी इस तरह से ब्रा वेक्टर। तो भाई जब जब हमारे पास कैट वेक्टर दिया होगा हम उसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट निकाल के ब्रा वेक्टर निकाल सकते हैं, और इसका रिवर्स भी ट्रू है, मतलब अगर हमें ब्रा वेक्टर दिया है तो हम ब्रा से कैट निकाल सकते हैं। हमें सिर्फ करना क्या है, हमें सिर्फ उसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट निकालना है। तो ये हो गया हमारा ब्रा और कैट नोटेशन। फिर आती है भाई थर्ड नोटेशन, ब्रा और कैट नोटेशन। इसमें क्या किया भाई, ब्रा और कैट नोटेशन को मिला के एक नई नोटेशन बना दिया जिसका नाम रख दिया ब्रा एंड कैट नोटेशन। तो भाई ब्रा क्या था, ब्रा नोटेशन था हमारा इस तरह से, ये थी हमारी ब्रा नोटेशन। कैट नोटेशन क्या थी हमारी इस तरह से, ये हमारी कैट नोटेशन। और इन दोनों को मिला के भाई इस तरह की नोटेशन बना दी और उसका नाम दे दिया ब्रा कैट नोटेशन। तो ये एक तरह से क्या हो गया, ब्रा और कैट का प्रोडक्ट हो गया। तो इसको इस तरह से दिखाते हैं भाई, ब्रा और कैट का प्रोडक्ट हमारा हो गया ब्रा कैट नोटेशन। सपोज हमारे पास दो अलग अलग तरह के वेव फंक्शन है, एक है साई एक है फाई। तो इसका हम इंटीग्रेशन कैसे लिख रहे थे, हम लिख रहे थे माइनस इनफाइनाइट से infinite psi star phi d x, मतलब जो पहले आता था उस पर हम कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट ले लेते थे। इसी तरह जब इसको मैं ब्रा कैट नोटेशन में लिखना चाहूंगा तो मैं साई को पहले लिख रहा हूं, तो मैं लिखूंगा साई, बिकॉज क्वांटम में बहुत सारा मैथमेटिकल पार्ट इंक्लूड होता है तो बार बार इंटीग्रेशन को लिखना बहुत लंबा प्रोसेस हो जाता है, इसलिए डिराक ने ये नई नोटेशन दी थी, इसका नाम रख दिया ब्रा कैट नोटेशन। तो भाई जो भी स्टार होता है उसको ब्रा से दिखाया जाता है और जो बिना स्टार का होता है उसको दिखाया जाता है कैट नोटेशन से। इसी तरह अगर हमारे पास फाई और साई का ब्रा कैट नोटेशन दिया हुआ है तो ये हो जाएगा हमारा phi star psi d x.
बहुत ही आसान सा टॉपिक है ब्रा कैट नोटेशन। तो लास्ट क्लास में हमने वेव फंक्शन की कुछ प्रॉपर्टी देखी थी, जैसे ऑर्थोगोनल और ऑर्थोनॉर्मल। तो यहाँ भी बात कर लेते हैं भाई ऑर्थोगोनल को कैसे दिखाएंगे। तो यही सपोज हमारा साई एक वेव फंक्शन है और एक फाई हमारा वेव फंक्शन है। तो ऑर्थोगोनल हम कैसे दिखा रहे थे? ऑर्थोगोनल हम दिखा रहे थे जब भी हमारा psi star phi d x zero आ रहा था तो उसको हम बोला जा रहा था ऑर्थोगोनल। तो यहाँ भी वही है, लेकिन साई स्टार को हम कैसे दिखाएंगे? ब्रा से। इसको हम दिखाएंगे ब्रा से, और फाई को कैसे दिखाएंगे? कैट से। तो ये हो गया हमारा ब्रैकेट नोटेशन। तो इसका मल्टीप्लाई क्या आना चाहिए? इसका मल्टीप्लाई आना चाहिए जीरो। इसी तरह हम साई और फाई का भी लिख सकते हैं, इसका भी नाम दे दिया जीरो। तो ये क्या नोटेशन होगी? ये है हमारा psi star phi d x is equal to zero. तो जो टर्म हमारी पहले होगी वो स्टार होता है, जो टर्म सेकंड होती है वो हमारी बिना स्टार होती है। तो ये हो गया ब्रा कैट नोटेशन ऑर्थोगोनल स्टेट्स में। इसी तरह हमने पढ़ा था भाई ऑर्थोनॉर्मल स्टेट्स। ऑर्थोनॉर्मल में क्या था? ऑर्थोनॉर्मल में था जब भी हमारे पास दो अलग अलग तरह के वेव फंक्शन है उनका आंसर जीरो आएगा। इसको हम लिख सकते हैं माइनस इनफाइनाइट से infinite phi star psi d x is equal to zero. और जब भी हमारे पास सेम वेव फंक्शन हो गया हमारे पास आंसर आता था वन। इसको हम कैसे दिखाएंगे? माइनस इनफाइनाइट से infinite phi star phi d x is equal to one. तो ये हो गया हमारा ऑर्थोनॉर्मल स्टेट। बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है, बस आपको ये याद रखना है कि स्टार नोटेशन जब भी होती है तो उसको ब्रा से दिखाया जाता है, विदाउट स्टार को कैट से दिखाया जाता है। तो भाई अब इसको न्यूमेरिकल से समझने की कोशिश करते हैं कि हम इसको न्यूमेरिकल में कैसे यूज करने वाले हैं। तो भाई ये है हमारा क्वेश्चन। इसमें हमें क्या गिवन है? इसमें हमें गिवन है एक साई वेक्टर दिया हुआ है और एक फाई वेक्टर दिया हुआ है। हमें निकालना क्या है? हमें निकालना है ब्रा वेक्टर। तो भाई अगर हमें कैट वेक्टर दिया हो और कैट का क्या कर दें हम, हम कर दें उसका हर्मिशन निकाल दें, मतलब स्टार वेक्टर जो भी बोलते हैं कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, तो वो बन जाता है हमारा ब्रा वेक्टर। अब स्टार का मतलब क्या होता है? स्टार का मतलब होता है भाई एक तो हम आइटा को माइनस आइटा से रिप्लेस कर देंगे, सेकंड चीज हम रो को कॉलम में चेंज करते हैं और इसी तरह कॉलम को भी रो में चेंज करते हैं। ये आपने मैट्रिक्स में पढ़ा होगा भाई हर्मिशियन मैट्रिक्स या हर्मिशियन ऑपरेटर। तो आइटा को माइनस आइटा से रिप्लेस करेंगे और रो को कॉलम में चेंज कर देंगे। अब हमें गिवन क्या है? हमें दिया हुआ है कैट वेक्टर, ये है हमारा two minus iota two minus three iota. अब यहाँ से अगर हम ब्रा वेक्टर निकालेंगे तो वो क्या हो जाएगा, इसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट। तो यहाँ पर ये हमारी बन जाएगी, एक तो रो बन जाएगी हमारी कॉलम, तो ये हो जाएगा टू माइनस आइटा को मैं लिखूंगा प्लस आइटा, और इसी तरह से हो जाएगा two plus three iota. Real number में कुछ भी चेंज नहीं करते, हम सिर्फ इमेजनरी नंबर में चेंज करते हैं, इसलिए मैंने आइटा को माइनस आइटा में लिख दिया और रो को मैंने कॉलम में बदल दिया। तो भाई ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें हमें दो वेक्टर दिए हुए हैं, एक साई है एक फाई है। हमें निकालना क्या है? दोनों का प्रोडक्ट निकालना है, मतलब मल्टीप्लाई निकालना है, किसका? ब्रा फाई और कैट साई का। हमें दिया हुआ है कैट फाई जो कि है two minus iota two minus three iota. तो यहाँ से सबसे पहले हमें निकालना पड़ेगा इसका ब्रा वर्जन। तो ब्रा वर्जन क्या हो जाएगा भाई, यहाँ से हो जाएगा एक तो रो को हम कॉलम में चेंज कर देंगे और आइटा को माइनस आइटा से रिप्लेस कर देंगे। तो ये हो जाएगा हमारे पास two plus iota and two plus three iota. हमने क्या किया, आइटा को माइनस आइटा से रिप्लेस किया और कॉलम को रो में चेंज कर दिया। अब हमें साई तो ये तो हमें गिवन ही है, तो प्रोडक्ट निकालेंगे तो ये हो जाएगा हमारा फाई साई। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, पहले फाई के मान रखेंगे तो ये आएगा two iota two plus three iota. और साई है, साई हमारा कॉलम वेक्टर गिवन है तो लिख लेंगे हम इसको minus three iota two plus iota फोर। भाई आप लोगों ने मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन पढ़ा होगा या आपने डॉट प्रोडक्ट पढ़ा होगा तो उसके अकॉर्डिंग इसका मल्टीप्लाई हो जाएगा। फर्स्ट टर्म का फर्स्ट टर्म से मल्टीप्लाई होगा तो ये आ जाएगा माइनस सिक्स आइटा, ये हो जाएगा हमारा two iota plus iota square, यहाँ से आ जाएगा four into two eight plus twelve iota. तो ये हमारे पास टर्म हो जाएगी minus six iota plus two iota plus twelve iota, तो ये हो जाएगा हमारा एट आइटा। आइटा स्क्वायर हम यहाँ पर माइनस वन होता है, प्लस एट है तो ये हो जाएगा प्लस सेवन। तो ये हमारे पास मान आ गया फाई और साई के ब्रा कैट नोटेशन का मान आ गया। इसको बोला जाता है स्केलर प्रोडक्ट या इनर प्रोडक्ट या डॉट प्रोडक्ट आप कह सकते हैं। यहाँ से आपने निकाल लिया फाई और साई का। अब हम एक एग्जाम्पल करते हैं जब हम साई को पहले यूज करते हैं तो ये हमारा सेम क्वेश्चन है, लेकिन इस बार साई को पहले यूज किया गया है। हमें क्या दिया हुआ है, साई का कैट दिया हुआ है। तो सबसे पहले साई का ब्रा वेक्टर निकालते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, रो को कॉलम में चेंज करेंगे और आइटा को माइनस आइटा में लिखेंगे, तो ये हो जाएगा three iota two minus iota और फोर में कोई भी इमेजिनरी टर्म नहीं है तो सेम की सेम आ जाएगी। नेक्स्ट है हमारा इसका मल्टीप्लाई, तो ये लिख दिया हमने एज इट इज, साई को लिखा three iota two minus iota four, तो यहाँ पर आ जाएगा two minus iota and two minus three iota. यहाँ से इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा थ्री आइटा इंटू टू, ये हो जाएगा सिक्स आइटा। यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा minus two iota plus iota square और ये आ जाएगा बाद में एट माइनस ट्वेल्व आइटा। तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा six iota minus two iota, ये हो जाएगा फोर आइटा और यहाँ से आ जाएगा माइनस एट आइटा। ये होता है iota square equal to minus one, तो ये हो जाएगा हमारा सेवन। तो ये आ गया हमारे पास मल्टीप्लाई आ गया किसका आ गया, साई और फाई का। अब लास्ट स्लाइड में हमने निकाला था फाई और साई का मल्टीप्लाई, तो वो हमारे पास आया था एट आइटा प्लस सेवन, तो ये वो आया था एट आइटा प्लस सेवन। किसका था ये, ये था हमारा फाई और साई का मल्टीप्लाई। आप देख सकते हैं कि फाई और साई का मल्टीप्लाई का मान है एट आई प्लस सेवन, लेकिन साई और फाई के मल्टीप्लाई का मान है minus eight iota plus seven. तो जैसे आपने मैट्रिक्स में पढ़ा हुआ कि ए और बी का मल्टीप्लाई जरूरी नहीं है कि वो बराबर हो बी और ए के मल्टीप्लाई से, इसी तरह से जो हमारा स्केलर प्रोडक्ट है साई और फाई का या फाई और साई का, वो इक्वल होना जरूरी नहीं है, वो अलग हो सकता है मैट्रिक्स की मल्टीप्लिकेशन की तरह। तो भाई ये था हमारा आज का छोटा सा टॉपिक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.